मनोविज्ञान में एक शब्द आता है नार्सिसिज्म, जो एक विशिष्ट मानसिक स्थिति या कहें तो विकृति का बोध कराता है, जहां व्यक्ति स्वयं अपने रूप सौंदर्य पर आसक्ति की हद तक मुग्ध रहता है। शब्दकोश में आत्ममुग्धता, आत्मरति, स्वकामासक्ति आदि शब्द इसके हिंदी पर्यायवाची बताए गए हैं और व्यापक परिभाषा के अनुसार मनोविज्ञान में इसे एक प्रकार का व्यक्तित्व विकार, पर्सनैलिटी डिसऑर्डर माना जाता है और ऐसे विकारग्रस्त व्यक्ति को नार्सिसिस्ट कहा जाता है। ग्रीक पौराणिक कथाओं में लिरियोपे नामक अप्सराव नदी के देवता सिफिसस के पुत्र के रूप में नार्सिसस का वर्णन मिलता है। युवा नार्सिसस अनिद्य सौंदर्य का स्वामी था, जिसे देखकर लोग अवश्य उसके प्रति आकर्षित हो जाते थे। उसे किंतु दुनिया में कोई भी आकर्षक नहीं लगता था और परिणाम स्वरूप वह जहां भी जाता, अनगिनत युवतियों व युवाओं के दिल टूट जाते। नार्सिसस की मां को एक भविष्यवक्ता ने बतलाया था कि यदि यह युवक अपने आप को जान नहीं पाया तो लंबी आयु का स्वामी होगा, लेकिन उस समय उसे उनकी बात कुछ समझ नहीं आई। आगे चलकर एक दिन जब नार्सिसस ने एक झील के जल में अपना प्रतिबिंब देखा तो वह उसके प्रति आसक्त हो उठा। वह बार बार उस प्रतिबिंब को निर्निमेष देखता रहता। एक बार जब नार्सिसस अपने प्रतिबिंब का चुंबन लेने जल की ओर झुका तो उसके होंठों के स्पर्श से विचलित लहरों ने उस प्रतिबिंब को मिटा दिया। उस छवि को पुनः प्राप्त करने के प्रयास में झील में डूबकर उसकी मृत्यु हो गई। झील के किनारे जहां उसका मृत शरीर गिरा, वहां एक बहुत सुंदर फूल उगा, जिसे दुनिया ने नार्सिसस, नरगिस या डेफोडिल्स नाम से जाना। इसी कथा को आगे बढ़ाते हुए ब्राजील के गीतकार और उपन्यासकार पाउलो कोएल्हो ने अपने पुर्तगाली उपन्यास the alchemist की प्रस्तावना में वर्णन किया है कि नार्सिसस की मृत्यु के समाचार से चारों ओर शोक व्याप्त हो गया और वन कन्याएं अपना शोक व्यक्त करने और उसे श्रद्धांजलि देने उस झील के किनारे एकत्रित हुईं। रोते रोते बदहाल वन कन्याओं ने प्यास लगने पर झील का पानी पीना चाहा तो उन्हें बहुत आश्चर्य हुआ कि उसका अमृत जैसा मीठा जल समुद्र के पानी जैसा खारा हो गया है। झील से उन्होंने इसका कारण पूछा तो उसने बतलाया कि नार्सिसस की याद में निकले उसके आंसुओं ने उसके जल को खारा बना दिया है। वन कन्याएं बोलीं, नार्सिसस के लिए हमारी तरह तुम्हारा भी व्याकुल होना नितांत साहजिक है। वह तो था ही इतना सुंदर रूपवान कि सारी प्रकृति ही उस पर मोहित रहती थी। इस पर झील ने पूछा कि क्या नार्सिसस सचमुच सुंदर था? चकराकर वे बोली कि कैसी अजीब बात कर रही हो, वह तो सारा सारा दिन तुम्हारे जल में ही अपना प्रतिबिंब देखा करता था। उसके सौंदर्य के बारे में तुमसे अधिक कौन जानेगा। झील ने तब बतलाया कि नार्सिसस के रूप की ओर तो मैंने कभी ध्यान ही नहीं दिया। मैं तो उसकी आंखों में अपनी छवि देखकर अपने ही रूप पर मोहित रहती थी।